दोस्तो नोक्या कंपनी अपना एक ब्रेंड न्यू स्मार्टफोन नोक्या जी टेंड इस्पेसली गेबिंग के लिए लॉंच करने वाली है तो चलिए इसके बारे में इसके कुछ स्पीसिफिकेशन फीचर प्राइस और लॉंच डेट कर रहने वाली है यह सब इस वीडियो म देखने को मिलता है और ग्राफिक्स इसमें आपको एंड रेणो चेश्व दस देखने को मिलता है और इसमें आपको एंडुएड वज्ट 10 ओप्रेटिंग सिस्टम पर रन करता है तो चलिए एक तरफ इसके श्टूरेज की और बात कर ली जाए तो इसमें आपको LCD देखने को मिलते हैं जिसका रेजिलूशन 720 इंटू 1560 पिक्सल है तो दोस्तों यह HD प्लस डिस्प्ले है और स्क्रीन सेच की बात कर लिजा तो इसमें आपको 6.39 इंचिस की डिस्प्ले देखने को मिलते हैं जिसका एस्पेक्ट रेशियो 9.5 रेशियो 9 है और यह दोस्तों पंच होल डिस्प्ले के साथ आते हैं और पिक्सल डेंसिटी दोस्तों इसमें 299 पिक्सल पर इंच है तो चलिए एक तरफ इसके कैमरा की और नजट डाल लेते हैं इसमें आपको जो Quad Prime Пр Sarah pic देखने को मिलते हैं जोकी 48 MP, 5 MP, 2 MP , tv में आपको सिंगल केमरा देखने को मिलता है जो कि 16MP के कैमरा है Ada , और catra चर्थ हैं यह सारा पिचर्चー देखने को मिलते हैं शूटिंग मोट की बात कर लिए तो इसमें आपको continue shooting HDR modes जैसे feature देखने को मिलते हैं तो चलिए एक तरफ इसकी battery की और दरजट डाल लेते हैं दोस्तो इसमें आपको 4000 mh की battery देखने को मिलते हैं और ये दोस्तो 10 watt की fast charging का support आती है और इसमें आपको USB type C port देखने को मिलता है और दोस्तो जो इसकी launching rate है वो global market में वो है 8 June 2021 और दोस्तो इसकी जो price है वो 13,000 से लेकर 15,000 के बीच रहने वाली है दोस्तो जो Nokia ये smartphone Nokia G10 जो smartphone है ये especially gaming के लिए launch होने वाली है और ये gaming के लिए especially बना हुआ है क्योंकि दो इसमें इसमें जो processor है वो एकदम न्यू वाला प्रोसेसर दिया गया है तो I hope ये phone बढ़िया रहना वाला है तो ये specific कैसे लगी और वीडियो कैसे लगी दोस्तो अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दे अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो आप हमारे चैनल को जोर सो जोर सब्सक्राइब भी कर दो